17 दिन की बेटी का चेहरा भी नहीं देख पाये थे शहीद कुंदन 26 साल के शहीद जवान कुंदन कुमार ओजा साहिब गंज जिले के टिहारी गाओं के रहने वाले थे देश सेवा का जजबा और दुश्मनों को मरते दम तक चुनोती देने वाले कुंदन ओजा देश की रक्षा करते हुए शहीद हो गए शहीद कुंदन के गाओं को अपने बेटे पर गर्व है उसने भारत मा की रक्षा के लिए जान की बाजी लगाई पस दिल में इस बात का मलाल है कि वो अपनी बेटी का चेहरा तक नहीं देख पाई सत्रा दिन की बेटी के सिर से पिता का साया उठ गया बेटी को क्या पता उसके पिता देश के लिए कुर्वानी दे चुके हैं अलगी इतना तो तह है कि बेटी जब होश समालेगी तो पिता की कुर्वानी के बारे में सोच कर उसका सिर्फ वक्ष से ऊचा रहेगा भारत और चीन के बीच सीमा विवाद को लेकर एक महिने से ज्यादा से भी तनाव जारी है कुंदन गलवान में तैनात थे रविवार को उनकी डूटी उसी स्थान यानि की गलवान घाटी पर दी जहां चीनी सैनिकों से भारती सैनिकों की जड़प हुई लगदा के गलवान घाटी में भारत और चीनी सैनिकों की बीच हिंसक जड़प में कुंदन शहीद हो गए कुंदन की शहादत की ख़बर उनके पिता रवी शंकर ओजा को फोन पर दी गए खबर सुनकर पुरा परिवार सत्मे में परीजन चाहते हैं की हीट का जवाब पथर से दिया जाए चीन की कैराना हरकत का जवाब कड़ा सा कड़ाब मिलना चाहिए हमारे देश की रक्षा मंतरी इसके लिए परधान मंतरी इसके लिए बहुत गंभिरता से सोचे चुकि बोडर एरिया पर कुछ जवानों सहीद हो गया है जो एक मेरा ही भतिजा इस गाउं का सहीद हो गया है कुंदनो जहाँ 2011 से सेना में था और बहुत ही जुजारू था तुरू से ही उसका लगन देश सेवा में बहुत जादा रहता था और आज देश की आनबान की सुरक्षा करते हुए आज बोडर एरिया पर सहीद हो गया है जो इस गाउं में काफी मातम ठाया हुआ है लोगों में गुस्सा है पहले से चीन तो कोरोना देशा मामारी से पुरा भी सुको परशान किये हुए है इस तुरुक से कही ना कही चीन की साजिस है और इधर बोडर पर भी लडाई लोखे बाजी कर रहा है कभी बारता करना चाहा रहा है कभी लडाई कर रहा है इसका मतलब कही ना कही उसको मोहतोर जबाब मिलना चाहिए परिवार वालों की अंदर दुख है लेकिन इन सब के साथ शहीद जवान कुंदन कुमार ओजा का इंतजार सबसे ज़्यादा किसी को रहेगा तो वो है उनकी बेटी शहीद जवान कुंदन कुमार ओजा सहीद देश के लिए वलिदान देने वाले 20 सहीदों को बिहार तक सलाम करता है आप सभी को नमन है एशूर विरो ये देश आपको सलाम करता है फिर से आओ इस जमी पर ये धरा आपका अभिनंदन करती है साहिब गन से प्रवीन कुमार बिहार तक